Welcome to the Prayagraj institute. आज हम बात करेंगे यूपीपीएससी प्री के लिए UPSpecial से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। UPSpecial में हमारा स्पेशल फोकस रहेगा उत्तर प्रदेश के इतिहास से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उन पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले प्रश्न के साथ। हमारे सामने जो पहला प्रश्न है, यह प्रश्न जो है वो काफी बार पूछा गया है। प्रश्न यह है कि जौनपुर के सरकी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो आपको बताना है कि जौनपुर के सरकी वंश का अंतिम शासक कौन? तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वो है हुसैन शाह। क्या? हुसैन शाह। तो यहाँ पे सही उत्तर है हुसैन शाह। तो जौनपुर के सरकी वंश का अंतिम शासक हुसैन शाह। तो अगर यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि सरकी वंश का अंतिम शासक कौन, तो यह भी पूछा जा सकता है कि सरकी वंश का संस्थापक कौन। ठीक, तो देखिए जो सरकी वंश है, सरकी वंश यह तेरह सौ चौरानवे में, तेरह सौ चौरानवे में मलिक सरवर, क्या मलिक सरवर के द्वारा इस वंश की स्थापना की जाती है। और जौनपुर अगर शहर की स्थापना की बात किया जाए तो यह, यह जो है फिरोज शाह तुगलक के द्वारा स्थापित किया जाता है। क्या? जौनपुर शहर। और फिरोज शाह तुगलक अपने चचेरे भाई जो मोहम्मद बिन तुगलक है उसके नाम पर जो है वो जौनपुर शहर की स्थापना करता है। अब बात यह आती है कि जैसा कि मैंने बोला कि मोहम्मद बिन तुगलक के नाम पर, तो मोहम्मद बिन तुगलक के नाम पर जो है वो जौनपुर कैसे हो सकता है? तो एक्चुअली में मोहम्मद बिन तुगलक का जो, आ, पहले जो नाम था वो था जौना खां, ठीक है। तो जब वो शासक बनता है तो मोहम्मद बिन तुगलक उसका नाम हो जाता है, ठीक है। तो उसका मूल नाम जो है वो जौना खां होता है, ठीक। तो इस वजह से जौना खां से नाम हो गया ये जौनपुर। तो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा अपने चचेरे भाई मोहम्मद बिन तुगलक के नाम पर जौनपुर शहर की जो है स्थापना की जाती है, ठीक है। और सरकी वंश का जो संस्थापक है तेरह सौ चौरानवे में मलिक सरकर, सरवर के द्वारा जो है वो सरकी वंश की स्थापना की जाती है और इसका अंतिम शासक है हुसैन शाह। अब बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी, ध्यान रखिएगा यह है मांडी ना कि मांडा, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है उत्तर प्रदेश में। कहां? उत्तर प्रदेश में। अब बात आएगी कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में आपको जो है मांडी जो जगह मिलेगी, ठीक है। तो मांडी जो है एक गांव है, कहाँ का? ये जो गांव है ये है मुजफ्फरनगर में, ठीक है। तो आप मैप में जो है वो देख सकते हैं, ये है मुजफ्फरनगर की स्थिति, ठीक है। ये है मुजफ्फरनगर और यहाँ पे एक गांव है मांडी और वहां पे हड़प्पा सभ्यता कालीन जो है कुछ सोने के जो है छल्ले मिले हैं, मिट्टी के बर्तन के टुकड़े मिले हैं और कुछ ईंटें प्राप्त हुई हैं, ठीक है। तो किस काल की? हड़प्पा सभ्यता की। तो उत्तर प्रदेश के मांडी। मांडी वह स्थल है या यह वह गांव है जहां पर हड़प्पा सभ्यता से संबंधित जो है आपको साक्ष्य देखने को मिलेंगे। अगर आपसे पूछा जाए कि मांडा कहाँ है तो ध्यान रखिएगा मांडा जो है वो जम्मू कश्मीर में है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यह है कि शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान निम्नलिखित में से किस राज्य के विरुद्ध था? ठीक है, तो यह है राज्य कालिंजर। ठीक है, तो उसका जो अंतिम अभियान होता है वह कालिंजर के विरुद्ध होता है और यह कब होता है? यह होता है 1545 में। ठीक है, 1545 में कालिंजर अभियान जो है उसका अंतिम अभियान होता है। और यहाँ पे एक शहर और नाम दिया है कन्नौज। ठीक है, तो जो कन्नौज का युद्ध होता है यह युद्ध होता है पंद्रह सौ, 1540 में। ठीक है, किसके किसके बीच में? तो शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में। ठीक है, तो जो मुगल शासक है हुमायूं, उसके और शेरशाह सूरी के बीच में 1540 में कन्नौज या विलग्राम का युद्ध। ठीक है, इसको जो है विलग्राम भी बोलते हैं। ठीक है, विलग्राम का युद्ध भी बोलते हैं। ठीक है, अब ये जो विलग्राम का युद्ध या जो कन्नौज का युद्ध है इसमें हुमायूं जो है पराजित होता है और शेरशाह सूरी की जो है विजय प्राप्त होती है। ठीक, तो एक्चुअली में देखिए जो भी प्रश्न ये आपसे पूछे जा रहे हैं उसमें आपको करना क्या है कि वो जो प्रश्न की जो इंफॉर्मेशन है वो तो आपको जो है उसका उत्तर तो आना ही चाहिए, साथ में जो एडिशनल जो इंफॉर्मेशन है जो उस प्रश्न के आसपास से आ सकती है उसको भी लेने की कोशिश कीजिए। ठीक है, तो जो आने वाला एग्जाम है उसमें जो प्रश्न बनेंगे वो यही आसपास से ही बनेंगे। ठीक, तो ये जो इंफॉर्मेशन है वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है जो भी आप लोग एग्जाम देने जा रहे हैं। ठीक है, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यह है कि लखनऊ में स्थापित अखिल भारतीय, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के महासचिव, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पे अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के महासचिव के रूप में निम्नलिखित में से किसे चुना गया था? ठीक है, तो ये नाम है एनजी रंगा। ठीक है, एनजी रंगा को महासचिव के रूप में चुना गया था। जैसा कि आप जानते हैं कि 11 अप्रैल, ठीक है, 11 अप्रैल को, 11 अप्रैल 1936 को लखनऊ में, लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना होती है और इसके पहले अध्यक्ष, पहले अध्यक्ष स्वामी सहजानंद होते हैं। ठीक है, और महासचिव किसको बनाया जाता है? एनजी रंगा को। तो इस वजह से जब आपसे प्रश्न पूछा जाए कि अध्यक्ष किसको बनाया गया तो स्वामी सहजानंद, और महासचिव कौन थे इसके, तो एनजी रंगा। और यह जो है कब स्थापित होता है, तो 11 अप्रैल 1936 को।
अगला प्रश्न, मध्यकाल में उत्तर प्रदेश के किस जनपद को शिक्षा का केंद्र होने के कारण सिराज ए हिंद कहा जाता था? ठीक है, तो शिक्षा का केंद्र होने के कारण सिराज ए हिंद के नाम से जौनपुर जाना जाता था। ठीक है, कौन सा शहर? जौनपुर शहर। ठीक, तो उत्तर प्रदेश का जौनपुर शहर जो है वो शिक्षा का केंद्र था, इस वजह से उसको जो है सिराज ए हिंद बोला जाता था। ठीक, और यहीं से शेरशाह सूरी और मलिक मोहम्मद जायसी दोनों ने जो है शिक्षा ग्रहण की थी। कौन? शेरशाह सूरी और मलिक मोहम्मद जायसी। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यह है कि उत्तर प्रदेश के विभिन्न स्थानों में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के संदर्भ में सूची एक और सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। ठीक है, तो ये यहाँ पे सूची एक में स्थान दिया है और सूची दो में जो है वर्ष दिया है। ठीक, तो आईएनसी की जो बैठक हुई है उत्तर प्रदेश में, ठीक, वह स्थान और उस स्थान से, ठीक है, उस वर्ष को मैच करना है जिस वर्ष में उस स्थान पे जो है आईएनसी की बैठक हुई थी। ठीक है, तो मेरठ, मेरठ में 1946 में, ठीक है, तो मेरठ के आगे जो है वो तीन, कानपुर में आईएनसी की बैठक होती है 1925 में, 1925 में, तो कानपुर के आगे हो गया चार। लखनऊ, लखनऊ में बैठक होती है आईएनसी की 1916 में, तो इसके आगे हो गया वन, और बनारस में होता है 1905 में, तो बनारस के आगे हो गया दो। तो तीन चार एक दो वाला ऑप्शन कौन सा है? तो यहाँ पे ऑप्शन है हमारा सी। ठीक है, तो सी ऑप्शन यहाँ जो है करेक्ट है। अब हम क्या करेंगे कि जो भी उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में आईएनसी की जो बैठकें हुई हैं, ठीक, वह कहाँ कहाँ पे और किस वर्ष में हुई है और इसके साथ उन बैठकों की अध्यक्षता किसने किया था उसको हम लोग जानेंगे। ठीक है, तो टोटल आईएनसी की जो बैठक होती है उसकी संख्या होती है नौ। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में आईएनसी 1947 तक, ठीक है, मतलब कि भारत के आजादी तक उत्तर प्रदेश में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो बैठक होती है वो होती है नौ। ठीक, वो बैठकें कौन कौन से? तो सबसे पहली जो बैठक होती है अठारह सौ अट्ठासी में होती है इलाहाबाद, जो आज की डेट में है Prayagraj, और इसकी अध्यक्षता करते हैं जॉर्ज यूले। ठीक है, तो जॉर्ज यूले का जो है नाम याद रखिएगा, यह पहले यूरोपियन होते हैं जो आईएनसी की अध्यक्षता करते हैं। ठीक है, और यह जो है आईएनसी की बैठकों में यह चौथे क्रम का बैठक होता है। ठीक है, क्योंकि जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अठारह सौ पचासी में आईएनसी की स्थापना होती है और उस साल जो है पहली बैठक होती है। ठीक है, और उस समय 72 जो है रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। ठीक, तो अठारह सौ पचासी पहली, अठारह सौ छियासी में दूसरी, और अठारह सौ छियासी की जो बैठक होती है वो होती है कलकत्ता में, और जिसकी अध्यक्षता करते हैं दादा भाई नौरोजी। और तीसरी बैठक होती है मद्रास में अठारह सौ सत्तासी में, और जिसकी अध्यक्षता पहले मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा की जाती है, ठीक है। और चौथा यहाँ पे आप देख ही रहे हैं, ठीक है, 1888 में इलाहाबाद में, और जिसकी अध्यक्षता पहले यूरोपियन जॉर्ज यूले के द्वारा की जाती है, ठीक है। लेकिन यह उत्तर प्रदेश में पहली बैठक होती है। इसके बाद आईएनसी की अठारह सौ बानवे में जो है उत्तर प्रदेश में दूसरी बैठक है, यह भी जो है वो इलाहाबाद में ही होता है और इसकी अध्यक्षता ध्यान दीजिएगा व्योमेश चंद्र बनर्जी करते हैं, ठीक है। और एक चीज और याद रखना है यहाँ पे, जो व्योमेश चंद्र बनर्जी हैं या जो डब्ल्यू सी बनर्जी हैं, यह आईएनसी की जो पहली बैठक होती है बंबई में अठारह सौ पचासी में, उसकी भी अध्यक्षता इन्हीं के द्वारा की जाती है, ठीक है। अठारह सौ निन्यानवे की बैठक लखनऊ में होती है और इसकी अध्यक्षता रमेश चंद्र दत्त कहते हैं, ठीक है। ये जो है इकोनॉमिस्ट होते हैं रमेश चंद्र दत्त। 1905 की बैठक बनारस में होती है और गोपाल कृष्ण गोखले इसकी अध्यक्षता करते हैं। 1910 में इलाहाबाद में बैठक होती है और सर विलियम वेडरबर्न, ठीक है, कौन? सर विलियम वेडरबर्न के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है। 1916 की जो बैठक है लखनऊ में होती है और अंबिका चरण मजूमदार के द्वारा जो है इसकी अध्यक्षता की जाती है, ठीक है। 1925 की बैठक काफी इंपॉर्टेंट है, यह कानपुर में होती है और इसकी अध्यक्षता सरोजिनी नायडू के द्वारा किया जाता है, ठीक है। अब जैसे मैंने बोला कि इंपॉर्टेंट क्यों है, इंपॉर्टेंट इसलिए है कि यहां से प्रश्न यह आता है कि वह पहली भारतीय महिला कौन है जिन्होंने आईएनसी की बैठक, आईएनसी की बैठक की अध्यक्षता की थी, ठीक है। तो भारतीय महिला के क्रम में जो है सरोजिनी नायडू है, जो 1925 में जो कानपुर का जो अधिवेशन होता है उसकी अध्यक्षता करती है, ठीक है। और यहीं पे अगर प्रश्न बन जाए कि वह पहली महिला कौन है जिन्होंने आईएनसी की बैठक की अध्यक्षता की थी, तो 1917 में एनी बेसेंट के द्वारा कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी, ठीक है। 1936, 1936 की जो बैठक होती है वो लखनऊ में होती है, जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। और 1946, 1946 जो कि प्रश्न में भी था, तो 1946 की जो बैठक है वह मेरठ में की जाती है और, और इसकी अध्यक्षता आचार्य जेबी कृपलानी करते हैं, ठीक है। तो 1946 की जो बैठक है वो मेरठ में होती है और इसकी अध्यक्षता जो है आचार्य जेबी कृपलानी करते हैं। तो यह जो है चार्ट काफी इंपॉर्टेंट है, इसका जो है आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक। अब हम बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में। वर्तमान उत्तर प्रदेश में भारत के प्राचीनतम 16 महाजनपद से कुल कितने महाजनपद स्थित है, ठीक है। तो आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में 16 महाजनपदों में से कितने उत्तर प्रदेश में स्थित है, ठीक है। तो इनकी संख्या है 8। जो 8 जो महाजनपद है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। अब अगर आपसे पूछा जाए कि जो 16 महाजनपद हैं इनका उल्लेख जो है वो कहाँ मिलता है, तो आप जो है दो ग्रंथों का नाम याद रखिएगा, ठीक है। एक है बौद्ध ग्रंथ जिसका नाम है अंगुत्तर निकाय और दूसरा है जैन ग्रंथ जिसका नाम है भगवती सूत्र, ठीक है। फिर से सुनिए, जो बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय है वहां पे 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है और जो जैन ग्रंथ अंगुत्तर, जो, जो जैन ग्रंथ भगवती सूत्र है वहां पे 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, ठीक है। अब जो उत्तर प्रदेश में 8 महाजनपद थे वो कौन-कौन थे, उनकी राजधानी क्या थी और उनकी जो वर्तमान स्थिति है उसकी जो है हम चर्चा करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है, अ, वो जो 8 महाजनपद थे उनका नाम दिया है, प्लस उनकी राजधानी और वर्तमान में उनकी स्थिति क्या है वो दिया गया है, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं महाजनपद के क्रम में जो पहला है वो काशी, ठीक, जिसकी राजधानी थी वाराणसी, ठीक है, वाराणसी। और ये जो है आज की डेट में जो वाराणसी का आसपास वाला क्षेत्र है वो है, ठीक है। कौशल जो है श्रावस्ती और साकेत, ठीक, और इसकी जो, अ, राजधानी है अयोध्या, और यह जो है इसकी वर्तमान स्थिति जो है अवध क्षेत्र, मतलब कि, अ, अयोध्या के आसपास वाला क्षेत्र। कुरु, कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ, और यह क्षेत्र मिलेगा मेरठ, दिल्ली, थानेश्वर के आसपास वाला, ठीक है। तो कुछ पोर्शन जो है वो, अ, उत्तर प्रदेश में, कुछ पोर्शन दिल्ली में, और कुछ जो है थानेश्वर दिया है ना ये हरियाणा में, ठीक। वत्स की बात की जाए तो वत्स की राजधानी कौशाम्बी, और यह जो है प्रयागराज के आसपास वाला क्षेत्र, या कौशाम्बी को ले लीजिए। सूरसेन की राजधानी मथुरा, और ये मथुरा के आसपास वाला क्षेत्र है वर्तमान में। मल, मल की राजधानी है कुशीनगर, और ध्यान रखिएगा कुशीनगर वही जगह है जहां पे भगवान बुद्ध को महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी, ठीक है, ये कहा जाए उनकी जो है मृत्यु हुई थी, ठीक। तो मल, कुशीनगर ये वाला क्षेत्र क्या आएगा, देवरिया और कुशीनगर के आसपास वाला क्षेत्र, ठीक है। चेदी की राजधानी है सुक्तिमती या सोथिवती, जो बुंदेलखंड के आसपास वाला क्षेत्र है वह इसके अंतर्गत आएगा। पांचाल की अगर बात किया जाए तो अहिछत्र, रामनगर एवं कापिल फर्रुखाबाद, ठीक, यह इसकी जो है राजधानी है, ठीक है। तो कुछ नहीं, अहिछत्र को याद रखिएगा या काम्पिल्य याद रखिएगा, ठीक। तो ये जो है वर्तमान स्थिति आपको देखने को जो मिलेगी वो बरेली, बदायूं तथा फर्रुखाबाद वाला जो क्षेत्र है, ठीक। तो ये जो 8 महाजनपद थे उत्तर प्रदेश में, उनकी सी, उनकी जो है स्थिति थी। निम्नलिखित में से किस वर्ष वर्तमान उत्तर प्रदेश का प्राय संपूर्ण क्षेत्र बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग करके आगरा प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया, ठीक है। तो आगरा प्रेसिडेंसी के अधीन आता है 1833 में। कब? 1833 में। तो 1833 से पहले क्या था कि उत्तर प्रदेश जो है वो बंगाल प्रेसिडेंसी के अंतर्गत आता था और बंगाल का जो गवर्नर जनरल है वह जो है इसके ऊपर कंट्रोल करता था, ठीक है। लेकिन 1833 में आगरा प्रेसिडेंसी में शामिल होने के बाद इसका जो है एक गवर्नर जनरल जो है वो नियुक्त, एक सेपरेट जो है गवर्नर नियुक्त किया गया, ठीक है। तो वर्ष याद रखिएगा 1833। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यह है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। एक है पूर्व मध्यकालीन उत्तर प्रदेश के शहर और उनकी जो है वर्तमान अवस्थिति, या ये कहा जाए कि उनका पुराना नाम और वर्तमान में जो नया नाम चल रहा है, ठीक है। तो कोल और कोयल, ठीक, कोल और कोयल जो है ये अलीगढ़ है, ये मैच है, ठीक। महोत्सव नगर महोबा को बोलते थे, ये भी सही है। महोदय श्री कन्नौज को बोला जाता था, ये भी सही है। जिजाक भुक्ति कौशाम्बी, ठीक है, जिजाक भुक्ति जो है कौशाम्बी वाला क्षेत्र नहीं है, ठीक है। यह क्षेत्र कौन सा है? बुंदेलखंड वाला, ठीक है, बुंदेलखंड, ठीक है, बुंदेलखंड। तो यहाँ पे सही उत्तर जो है क्या होगा, पूछा गया है सुमेलित नहीं है, तो कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यह है कि काकोरी षड्यंत्र केस में प्रधान आरोपी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को उत्तर प्रदेश के किस शहर में फांसी दी गई थी, ठीक है। तो उनको गोरखपुर में फांसी दी गई थी, ठीक है। तो इस इतिहास को थोड़ा सा जो हम लोग डिटेल में जानेंगे और ये फैक्ट है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस वजह से सेपरेट मैंने इसको लिखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से जो है क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, तो इस वजह से इसकी एक एक लाइन को जो है आपको याद रखना जरूरी है, ठीक। देखिए 19 दिसंबर 1927, ठीक है, 19 दिसंबर 1927 को पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर जेल में काकोरी षड्यंत्र के आरोप में फांसी दी गई थी। कब फांसी दी गई थी? 19 दिसंबर 1927 को। अब बात यह आती है कि ये जो काकोरी षड्यंत्र केस है यह कांड होता कब है, ठीक। तो यह होता है 9 अगस्त 1925 को। कब होता है? 9 अगस्त 1925 को। तो 9 अगस्त 1925 को हुए काकोरी षड्यंत्र के आरोप में, ठीक है, राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लहड़ी, अशफाक उल्ला खां और रोशन सिंह, इन चारों लोगों को जो है फांसी दी जाती है, ठीक है। कब? 1927 में। राम प्रसाद बिस्मिल का जन्म जो है 11 जून अठारह को हुआ था। कहां पे हुआ था? शाहजहांपुर, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। और वर्तमान में उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी, जो काकोरी षड्यंत्र केस जो कहा जाता था, आज की डेट में जो है इसका नाम चेंज हो गया है। क्या हो गया है? ये नाम जो है चेंज होके हो गया है काकोरी ट्रेन एक्शन, ठीक है, क्या? काकोरी ट्रेन एक्शन। और ये जो काकोरी ट्रेन एक्शन है कब होता है? 9 अगस्त 1925 को।
अगला प्रश्न देखिए, काकोरी मामले में पकड़े जाने के बाद अशफाक उल्ला खां को, अशफाक उल्ला खां को किस जेल में कैद किया गया था? ठीक है, तो उनको जो है फैजाबाद की जेल में जो है कैद किया गया था। ठीक, तो देखिए ये इतिहास का प्रश्न है। ठीक है, तो उस समय जो है फैजाबाद कहलाता था, लेकिन आज की डेट में जो है फैजाबाद का नाम जो है वो चेंज कर दिया गया है। क्या रखा गया है? अयोध्या। ठीक है, तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, अकबर द्वारा बनवाया गया प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्मारक बुलंद दरवाजा, ठीक है, बुलंद दरवाजा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ठीक है, तो बुलंद दरवाजा स्थित है आगरा में। ठीक है, कहाँ? आगरा में, ये चीज ध्यान रखना है। अब <clears throat> जो बुलंद दरवाजे की जो कहानी है, ठीक है, यह जो है अकबर के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा? अकबर के द्वारा बनवाया गया था। और यह जो है बनवाता कब है? ठीक है, यह बनवाता है तब जब यह गुजरात अभियान जो है जीत चुका था और उसकी स्मृति में, ठीक है, उसकी याद में जो है सोलह सौ बहत्तर तिहत्तर के आसपास यह जो है वो बुलंद दरवाजा को बनाता है। ठीक है, एक दूसरी कहानी ये है, ठीक, एक दूसरे जो इतिहासकार हैं उनका कहना यह है कि वह जो है गुजरात अभियान की स्मृति में नहीं बनाता है, वह दक्षिण, दक्षिण भारत के विजय के उपलक्ष्य में जो है बुलंद दरवाजा बनाता है। ठीक है, तो जिस तरीके से ऑप्शंस आए उसको देख लीजिएगा। ठीक, जो सबसे ज्यादा चलता है वो गुजरात अभियान की विजय की स्मृति में बनाया था इसने बुलंद दरवाजा, वो वाली कहानी ज्यादा चलती है। ठीक है, तो उसी को याद रखिएगा। ठीक, अगला प्रश्न, पंचमहल किसमें स्थित है? ठीक है, तो पंचमहल ये जो है आगरा में स्थित है और आगरा में कहाँ? फतेहपुर सीकरी में। ठीक है, कहाँ? आगरा में फतेहपुर सीकरी में स्थित है। ठीक, ऑप्शन सी। अब हम लोग बात करेंगे कि जो उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में जो है मध्यकालीन जो इंपॉर्टेंट इमारतें हैं, ठीक है, उनके बारे में। ठीक है, और मध्यकालीन में स्पेशली जो मुगल काल की जो स्थापत्य कला है उसके बारे में। ठीक है, तो जामा मस्जिद, जामा मस्जिद संभल में है। ठीक है, अब देखिए आज की डेट में जो है यह करंट अफेयर का भी क्वेश्चन हो सकता है, क्योंकि अभी संभल जो है आ, काफी जो है वो विवादों में रहा है, काफी चर्चा में रहा है और अभी वो जो है इसकी जो है चर्चा वो चल ही रही है। ठीक है, वहां की जामा मस्जिद को लेके। तो जामा मस्जिद जो संभल वाली है इसका निर्माण जो है वो बाबर ने करवाया था। आगरा का किला आगरा में अकबर के द्वारा, इलाहाबाद का किला प्रयागराज में अकबर के द्वारा बनाया गया। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में है, अकबर के द्वारा बनाया गया। बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा। पंचमहल फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा। खास महल, ठीक है, खास महल जो है फतेहपुर सीकरी में, ये भी अकबर के द्वारा। जोधाबाई महल फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा बनाया गया। बीरबल महल ये भी फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा बनाया गया, ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक सारे जो है फतेहपुर सीकरी में है, ठीक, और ये सारे के सारे अकबर के द्वारा बनाए गए। जहांगीरी महल जो है आगरा में है, जिसको बनाया अकबर ने। एतमादुल्ला का मकबरा ये भी आगरा में है, ठीक है, और इसको जो है नूरजहां ने बनाया था, ठीक है। नूरजहां, जहांगीर की पत्नी का नाम नूरजहां, उसने जो है एतमादुल्ला का मकबरा बनवाया था। अकबर का मकबरा यह है सिकंदरा में, ठीक है, कहाँ है? सिकंदरा में, और इसको जो है जहांगीर ने बनवाया था, ठीक है। न्याय की जंजीर यह भी जो है आगरा में है और इसको जो है जहांगीर ने बनाया था। ताजमहल, ठीक है, इसको आप लोग जानते हैं, ये भी आगरा में है और इसको जो है शाहजहां ने बनवाया था, ठीक है। मोती मस्जिद ये भी आगरा में है और इसको जो है शाहजहां ने बनवाया था। तो ये जो इमारतें हैं किसने बनवाया था और कहाँ स्थित है, ये अक्सर जो है पूछा जाता है, तो प्लीज ये लिस्ट जो है ध्यान में रखिएगा, ठीक। और एक्चुअली में अगर आपको इस वीडियो की जो पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल the Prayagraj institute को ज्वाइन कीजिए और वहां पे इस वीडियो की जो है पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यह है कि आगरा अवध के संयुक्त प्रांत, जिन्हें अब उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता है, ने वर्ष 1921 में अपनी राजधानी को, ठीक है, यहाँ पे खाली स्थान है, से लखनऊ में स्थानांतरित किया था, ठीक। तो कहां से कहां स्थानांतरित किया था? तो इलाहाबाद से, ठीक है, जो कि आज की डेट का प्रयागराज है, वहां से जो है लखनऊ स्थानांतरित किया गया था 1921 में। अगला प्रश्न, छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान मथुरा के आसपास के क्षेत्र को कहा जाता था, ठीक है, तो वह कहलाता था सूरसेन। क्या क्या कहलाता था? सूरसेन, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, गुप्त काल में टेराकोटा मतलब कि पक्की मिट्टी ईंटों से बना भीतर गांव मंदिर उत्तर प्रदेश के, ठीक है, यहाँ पे खाली स्थान है, किस शहर में, ठीक है, तो ये है कानपुर में, ठीक, ऑप्शन नंबर बी कानपुर में। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में स्वाधीनता आंदोलन के समय ही एक अन्य एका बृहद जन आंदोलन प्रारंभ हुआ जिसका नेतृत्व किया था, ठीक है, तो आपको बताना है कि एका आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था, तो यह आंदोलन जो है मदारी पासी के द्वारा किया गया था, ठीक है, और यह आंदोलन जो है अवध क्षेत्र में कॉन्सेंट्रेट था और यह आंदोलन होता है 1921-22 के आसपास, ठीक है, 1921-22 में, ठीक। तो यह आंदोलन जो है वो पूरी तरीके से किसान आंदोलन होता है, ये भी याद रखिएगा। कैसा आंदोलन था ये? किसान आंदोलन था, ठीक है, किसान आंदोलन, ठीक। नेक्स्ट, अवध राज का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ, ठीक है, आपको बताना है कि कब जो है अवध राज का जो है विलय ब्रिटिश साम्राज्य में होता है, तो यह है 1856, ठीक। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि इस टाइम पीरियड में जो है लॉर्ड डलहौजी होता है और लॉर्ड डलहौजी के डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्से के तहत जो है ये अवध क्षेत्र में मिला लिया जाता है, ठीक।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस नगर को महोदय श्री के नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो महोदय श्री के नाम से जाना जाता है कन्नौज को। ठीक है, किसको जानते हैं? कन्नौज को, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व धरोहर स्थल नहीं है? ठीक है, तो आगरा का किला, फतेहपुर सीकरी और ताजमहल, ये तीनों के तीनों जो है ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, जबकि अकबर का मकबरा जो है यह उसके अंतर्गत नहीं आता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही उत्तर है। यहाँ पे सूची एक और सूची दो दी गई है और आपको जो है सुमेलित करना है। ठीक, यहाँ पे जो है स्थान है और यहाँ पे जो है स्मारक या भग्नावशेष है। ठीक है, तो कौशाम्बी में क्या आपको देखने को मिलेगा? तो कौशाम्बी में आपको देखने को मिलेगा घोषित राम मठ। ठीक है, तो ए के सामने जो है वो दो लिखिए। ठीक, कुशीनगर, कुशीनगर में आपको मिलेगा राम, कुशीनगर में मिलेगा आपको रामभर स्तूप। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन बी के आगे तीन। सारनाथ में धमेख स्तूप मिलेगा। ठीक है, तो ये वन हो गया। श्रावस्ती में चार, शहेत महेत, ठीक है, ये चार हो गया। ठीक है, तो अब देखिए कौन सा हो गया, दो तीन एक चार। ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट आंसर है, देख सकते हैं दो तीन एक चार। अब हम लोग कुछ जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो सकते हैं हिस्ट्री से, उत्तर प्रदेश के इतिहास से, उनको, उन फैक्ट्स को देखेंगे। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे एक तरफ जो है क्रांतिकारियों का नाम दिया है और दूसरी तरफ वह जगह जहाँ पे उनको फांसी दी गई थी। ठीक है, तो राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी, ये प्रश्न आया भी था, गोरखपुर में दी जाती है। अशफाक उल्ला खां को फांसी जो है फैजाबाद, जो कि आज की डेट में अयोध्या है, और राजेंद्र लाहिड़ी को, इनको जो है गोंडा में फांसी दी जाती है, और रोशन सिंह को जो है नैनी प्रयागराज में। ठीक है, और ये चारों के चारों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये काकोरी षड्यंत्र केस से संबंधित है। ठीक है, या ये कहा जाए काकोरी ट्रेन एक्शन से संबंधित है। ठीक, अब हम लोग बात करेंगे स्थान, ठीक है, और दूसरी तरफ भारतीय सेनापति या भारतीय कमांडर या भारतीय लीडर, और दूसरे साइड में जो है ब्रिटिश कमांडर। ठीक है, तो अठारह के समय, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी, उस समय कौन से क्षेत्र में कौन सा भारतीय नेता जो है नेतृत्व करता था, उसकी हम लोग बात करेंगे। और उस क्षेत्र में इस, इस आंदोलन या इस क्रांति को दबाने के लिए जो ब्रिटिश कमांडर जो नियुक्त किया गया था उसकी बात करेंगे। ठीक है, तो कानपुर क्षेत्र में इस आंदोलन को लीड कर रहे थे नाना साहब व तात्या टोपे। ठीक है, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के ये सब जो है वो जगह है। ठीक, और उनके जो है लीडर, जो भारतीय लीडर है उनका नाम दिया गया है, और उसको दमन करने के लिए जिस ब्रिटिश कमांडर को जो है नियुक्त किया गया है उसका नाम दिया गया है। ठीक है, तो कानपुर का जो नेतृत्व था नाना साहब और तात्या टोपे ने किया। और ये जो है कैंपबेल, ठीक है, कैंपबेल जो है ब्रिटिश कमांडर था, उसने जो है इसको दबाने का जो है वो बीड़ा उठाया था। लखनऊ बेगम, बेगम और हजरत महल थी और इसको भी जो है कैम्पबेल ने जो है वो सप्रेस्ड किया, दबाया। झांसी में रानी लक्ष्मीबाई ने इसका जो है नेतृत्व किया और ह्यूरोज, ह्यूरोज ने जो है इसका दमन किया, ठीक है, इस आंदोलन को दबाने की कोशिश की। इलाहाबाद के नेता थे लियाकत अली और कर्नल नील जो है यहाँ पे सैन्य कमांडर था। फैजाबाद मौली अहमद उल्ला और कैम्पबेल जो है इस क्षेत्र पे, इस क्षेत्र का जो है वो ब्रिटिश कमांडर था, ठीक है। बरेली, बरेली में लीडर थे खान बहादुर खान, ठीक है, कौन? खान बहादुर खान। और यहाँ भी जो कौन होता है? कैंपबेल ही होता है, ठीक। अब हम लोग बात करेंगे अवध के नवाब और उनके कार्यकाल, ठीक है। तो ये जो लिस्ट दी गई है अवध के नवाबों की दी गई है, ठीक। ये लिस्ट थोड़ी सी बड़ी है, आपको ध्यान क्या रखना है, जो पहला नवाब है और जो अंतिम नवाब है, ठीक है। अंतिम मतलब कि इन दोनों का तो नाम जरूर याद रखिएगा और उनका टाइम पीरियड। लेकिन हाल फिलहाल में क्या होता है कि इनमें से जो है कुछ नवाबों के नाम जो है वो निकाल लिया जाएगा और फिर उनको बोला जाए कि क्रम, ठीक है, कालानुक्रम के हिसाब से इनको अरेंज कीजिए, ठीक। तब वहां पे जो है प्रॉब्लम हो जाती है, इस वजह से ये पूरी लिस्ट जो है याद करना जरूरी हो जाता है, ठीक। तो अवध के नवाब में जो पहला नाम आता है सआदत खां का, ठीक है। तो सआदत खां के द्वारा जो है अवध राज की स्थापना की जाती है कब? 1732 में, ठीक है। तो इनका कार्यकाल जो होता है 1732 से लेकर सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी तक होता है। सफदर, सफदरजंग सत्रह सौ उनतालीस से सत्रह सौ चौवन तक कार्यकाल होता है। शुजाउद्दौला जो है सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ पचहत्तर, ठीक। अशफाकुल्ला जो है यह सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ संतानवे ईस्वी। वजीर अली जो है वो सत्रह सौ संतानवे से सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी तक जो है अवध का कार्यभार संभालता है। सआदत अली खां है, ठीक है, सआदत अली का सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ चौदह ईस्वी। गजीउद्दीन हैदर जो है अठारह सौ चौदह से अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी। नसीरुद्दीन हैदर जो है वो अठारह सौ सत्ताईस से अठारह सौ सैंतीस ईस्वी। मोहम्मद अली शाह, ठीक है, मोहम्मद अली शाह जो है अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ बयालीस। अमजद अली शाह ये जो है अठारह सौ बयालीस से अठारह सौ सैंतालीस। और जो अवध का जो अंतिम नवाब होता है, ठीक है, ये है वाजिद अली शाह, ठीक है। वाजिद अली शाह जो है वह अवध का अंतिम नवाब होता है और इसका कार्यकाल होता है अठारह सौ सैंतालीस से अठारह सौ छप्पन। क्यों? क्योंकि अठारह सौ छप्पन के बाद डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्से के तहत, जो कि लॉर्ड डलहौजी की नीति होती है, उसके तहत जो है अवध को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया जाता है।
अगला प्रश्न, यहाँ पे जो है जैन धर्म के तीर्थंकर के नाम दिए गए हैं। इसके साथ में वह जो है उनका जन्म स्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ हुआ था वो नाम दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ से भी जो है प्रश्न आते हैं तो इसको जो है जरूर देखिए। ऋषभ देव का जो जन्म होता है अयोध्या, जो कि जैन धर्म के जो है वो प्रथम तीर्थंकर हैं ऋषभ देव। अजीतनाथ, इनका भी जन्म जो है अयोध्या में। संभवनाथ, इनका जन्म श्रावस्ती में। अभिनंदन नाथ, इनका जन्म अयोध्या में। सुमितनाथ, अयोध्या में इनका जन्म। पद्म प्रभु, इनका जन्म जो है कौशाम्बी में हुआ है, ठीक है। सुपार्श्वनाथ, इनका जन्म वाराणसी में। विमलनाथ, इनका जन्म काम्पिल्य में। और अनंतनाथ, अनंतनाथ का जन्म अयोध्या में, ठीक, और पार्श्वनाथ का जन्म वाराणसी में। तो पार्श्वनाथ का जन्म जो है ये पूछा गया है पिछले वर्षों में। तो इस प्रकार जो है जैन धर्म के जो भी तीर्थंकर हैं, ठीक है, जिनका जन्म जो है उत्तर प्रदेश में हुआ है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुआ है, उसका नाम जो है जरूर याद रखिए, ठीक। इसी के साथ यह हमारा सेशन जो है कंप्लीट होता है। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।